Everyone, so first part I hope आपने देख लिया है। अब सेकंड पार्ट में हम क्या देखेंगे, कुछ और कंसेप्ट्स। अब कुछ और जो कंसेप्ट है वो सारे सेम ही फॉर्मूले से निकले हैं। जैसे मान लो अगर मैं आपको एक फॉर्मूला बताऊं कि जो टेन थीटा है वो बराबर है sine theta upon cos theta के, कैसे बराबर है? देखो टेन थीटा किसके बराबर होता है, पी अपॉन बी के। साइन थीटा किसके बराबर, P upon H. Cos theta किसके बराबर, बी अपॉन एच। तो एच से एच गया तो क्या बचा, पी अपॉन बी। तो टेन थीटा किसके बराबर हो गया, sine theta upon cos theta. हमें सिर्फ वही फॉर्मूले रट के रखने हैं। ऐसे ही कॉट थीटा क्या है, टेन थीटा का एकदम उल्टा है। तो tan theta sine theta upon cos theta था, तो कॉट थीटा क्या हो जाएगा, cos theta upon sine theta. Clear है? और अगर टेन थीटा और कॉट थीटा एक दूसरे के अपोजिट हैं, यानी कि ऊपर नीचे इनके अलग-अलग चीज़ें आ रही हैं, तो हम ये भी तो कह सकते हैं कि अगर टेन थीटा की मल्टीप्लाई आप कॉट थीटा से करोगे तो आंसर क्या आएगा, वन ही तो आएगा। छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हमें लगता है बहुत बड़े-बड़े फॉर्मूले हैं, बट ऐसा कुछ नहीं होता। उसके अलावा जो एक और फॉर्मूला इंट्रोड्यूस हो रहा है वो Trigonometry का one of the favourite formula है, वो है sine square theta plus cos square theta हमेशा बराबर होगा पीटा के, नहीं हमेशा बराबर होगा वन के, क्योंकि सबका मालिक एक। अब सबका मालिक एक इसका रीज़न नहीं है, इसका रीज़न ये है कि sine square theta cos square theta, sine theta किसके बराबर है, पी अपॉन एच के, तो यानी कि क्या हो जाएगा, P square upon H square, cos square theta यानी कि B square upon H square. अब जो एच स्क्वायर है नीचे कॉमन आ गया, P square plus B square. अब हमें पता है कि as per Pythagoras theorem P square B square किसके बराबर होता है, एच स्क्वायर के, तो H square upon H square equals to one, one ही आना है, पर इतना प्रूव हमें करने की कभी भी जरूरत नहीं पड़ेगी ज़िंदगी में। तो sine square theta cos square theta हमेशा किसके बराबर होगा, वन के। Sine square theta plus cos square theta equals to one. इसको तो रैप में, गाने में कैसे भी बना सकते हो आप। ऐसे ही one plus tan square theta बराबर होगा किसके, सेक स्क्वायर थीटा के। तो one plus tan square theta किसके, सेक स्क्वायर थीटा के। हमें कैसे पता चलेगा जी, टेन थीटा क्या होता है, P upon B. Sec theta क्या होता है, जल्दी बताइए, सेक थीटा क्या होता है, सेक थीटा होता है एच अपॉन बी। तो अगर आप इसको पुट करेंगे तो यही आएगा। तो one plus tan square theta equals to sec square theta. ऐसे ही one plus cot square theta equals to cosec square theta. Very good. अब ये तीन मेजर फॉर्मूले हैं जिनका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है जो ज़िंदगी है Trigonometry की उसमें। तो इस Trigonometry से परेशान नहीं होना है, इस Trigonometry के साथ हैप्पी हैप्पी रहना है, खुश खुश रहना है, तब लाइफ और आसान हो जाएगी।
अब देखिए कुछ इसके ट्राई करते हैं क्वेश्चंस कि क्वेश्चंस इसके आते कैसे हैं, हम कैसे करेंगे। उसके लिए आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम अभी यहाँ पे सारे के सारे टाइप के क्वेश्चंस कवर करेंगे। सो, अब पहला क्वेश्चन, मान लो एक आपको क्वेश्चन गिवन है कि कोई साइन ए है वो बराबर है एट अपॉन सेवनटीन के, और आपसे पूछ लिए भाई साहब सारे रेशियो बताओ। अब ये करके जितने भी बच्चे हैं, चाहे शर्मा जी, तिवारी जी और गुप्ता जी, उन सबके हाय पसीना छूट गया। अब ये क्वेश्चन हो तो हो कैसे, पर आंसर इसका बहुत आसान है। कैसे कि देखो साइन ए किसके बराबर दे रखा है आपको, एट अपॉन सेवनटीन के। अब साइन ए का फॉर्मूला क्या होता है, साइन ए का फॉर्मूला क्या होता है, अब साइन थीटा यानी कि साइन ए कोई भी है वो किसके बराबर होगा, हमेशा बराबर होगा पी अपॉन एच के। यानी कि आपको पी क्या दे दिया एट, एच क्या दे दिया सेवनटीन, बी निकल जाएगा। ध्यान से सुनो, पी दे दिया, एच दे दिया, बी निकल जाएगा। एक फॉर्मूला ध्यान रखना भैया, 90 डिग्री के राइट एंगल के जो भी ट्राइंगल हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, कि P square plus B square हमेशा बराबर होगा किसके, एच स्क्वायर के। तो मेरे को पी गिवन, मेरे को एच गिवन, तो बाबू भैया पी बी क्यों नहीं गिवन होगा? अगर गिवन ना भी हो तो मैं उसको बहुत प्यार से निकाल लूंगी। अब मैं कैसे निकालूंगी इसे, देखो एक मैंने बना लिया जी ट्राइंगल। आप कह रहे हो कि आपने एट अपॉन सेवनटीन दिया, ठीक, एट कौन है मेरा परपेंडिकुलर, सेवनटीन कौन है मेरा हाइपोटेनस, सेवनटीन कौन है हाइपोटेनस। अब आपने क्या मान लिया कि ये कोई एट के है, हम सीधा सॉल्व नहीं कर सकते हैं, ये सेवनटीन के है और ये क्या है बेस है। तो पहले तो आप फॉर्मूला लिख दो, P square plus B square equals to H square. अब पी स्क्वायर क्या गिवन है आपको, एट के का होल स्क्वायर, बी स्क्वायर हमें निकालना है और इधर क्या गिवन है सेवनटीन का होल स्क्वायर, यानी कि sixty four K square plus B square equals to two hundred eighty nine. अब इस हिसाब से बी स्क्वायर जो होगा two hundred eighty nine K square के, two hundred eighty nine K square minus sixty four K square के बराबर होगा। अब टू एट्टी नाइन में से सिक्सटी फोर को अगर माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा दो सौ पच्चीस के स्क्वायर। तो बी स्क्वायर जो है two hundred twenty five K square के बराबर है। अब दोनों साइड अंडर रूट कर दो तो बी किसके बराबर होगा, टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव किस, आ, किसका स्क्वायर होता है जल्दी बताइए, पंद्रह का। तो बी स्क्वायर जो है अगर two hundred twenty five K square के है और दोनों साइड हमने अंडर रूट कर दिया तो बी किसके बराबर हो जाएगा फिफ्टीन के के।
अब देखो फिफ्टीन के, अब तीनों में से के आप हटा दो, रहने दो, इच्छा है आपकी। अब मेरे को अगर ट्राइंगल में तीनों ही चीज़ें पता है, मुझे पता है ये आठ है, मुझे पता है ये सत्रह है, मुझे पता है पंद्रह है। ये रेशियोज याद कर लेना, कुछ ही क्वेश्चन है जो रिपीट होते हैं। एट फिफ्टीन सेवनटीन हो गया, उसके अलावा फोर्टी नाइन फोर्टी वन हो गया, उसके अलावा seven twenty four twenty five हो गया, कुछ ट्रिपलेट्स होते हैं, हम एक अलग वीडियो में कवर कर लेंगे। तो अब मुझे तीनों रेशियो पता है, तो अब मुझे दुनिया भर का कोई भी रेशियो पूछो, तुम साइन थीटा पूछो मेरे को पता है क्या होता है साइन थीटा का फॉर्मूला, पी अपॉन एच। तो मैं से बी पूछ, बी कह रही हूँ मैं, कॉस थीटा पूछ लो, वो मुझे पता है क्या होता है जी, बी अपॉन एच। तुम मुझसे टेन थीटा पूछ लो, तुम मुझसे दुनिया भर के थीटा वीटा पूछ लो, मुझे सब पता है। ऐसे दिमाग में इमेज बन जानी चाहिए कि I am the expert. पर नहीं, इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं है, एक ही टाइप का क्वेश्चन नहीं आता है, और भी बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अब और भी बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन कैसे आते हैं कि Trigonometry क्या कह रहा है, Trigonometry ने इसको एज अ चैलेंज ले लिया, चैलेंज ले लिया तो Trigonometry वॉज लाइक ऐसे कैसे बेटा तू कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करेगा, अब देख ऐसा क्वेश्चन देता हूँ कि तेरे दिमाग में ही क्वेश्चन मार्क बन जाएगा। उसने दे दिया आपको कि टेन थीटा जो है वो रूट थ्री के बराबर है। अब निकाल, क्या निकालेगा तू, अब एक ही चीज़ गिवन दी मैंने तो टेन थीटा। अब आप लोग बहुत परेशान, अब फिर से ये क्वेश्चन देख के सबका हाय पसीना छूट गया कि अब ये क्वेश्चन हो तो हो कैसे। तो फिर आपने भगवान की पूजा करी या जिसकी भी पूजा करते हैं, भगवान ने आशीर्वाद दिया कि जा बेटा तेरा दिमाग बहुत तेज हो जाए। तो आपने क्या देखा कि टेन थीटा रूट थ्री के बराबर है, तो रूट थ्री को तो रूट थ्री अपॉन वन भी तो लिख सकते हैं, कोई से परेशानी हो जाएगी क्या? नहीं जी, वन की यहाँ तो कोई वैल्यू नहीं है, वैसे बहुत वैल्यू है, पाँच जीरो के आगे वन लगा दो तो बहुत ज़्यादा वैल्यू है। तो रूट थ्री अपॉन वन। अब वैसे टेन थीटा किसके बराबर होता है, पी अपॉन बी के। अब सेम वही क्वेश्चन नहीं बन गया ये, पी गिवन बी गिवन, क्या मेरे प्यारे भाइयों बहनों हम एच नहीं निकाल सकते? फिर से पाइथागोरस भैया को याद करो, पाइथागोरस थ्योरम को याद करो, क्या कहती है Pythagoras theorem, P square plus B square equals to H square. अब साथ में इनके के के भी लगा दो, ये खुश हो जाएंगे। खुश क्यों हो जाते हैं? क्योंकि हम डायरेक्ट इसका क्वेश्चन नहीं कर सकते, हमें इसको सॉल्व करके दिखाना पड़ता है। एमसीक्यू में है तो आप डायरेक्ट कर लो। तो पी स्क्वायर यानी कि रूट थ्री के का स्क्वायर, रूट थ्री के का स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी कि वन का square equals to H square, यानी कि ये क्या हो गया थ्री के स्क्वायर, ये क्या हो गया प्लस वन इक्वल्स टू आपका जो H square, one K square, sorry one K square equals to H square, यानी कि फोर के स्क्वायर किसके बराबर है, एच स्क्वायर के बराबर है। अब four K square equals to H square, दोनों साइड अंडर रूट कर दो तो फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, और ये रख के इक्वल्स टू एच।
अब मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हमें सब पता है, पी हमें पहले से ही पता था, क्या था जी पी? पी था हमारा रूट थ्री, हमें बी भी पता था, ये था वन, अब हमें एच भी पता चल गया, ये है टू। तो अब मेरे से दुनिया का कोई भी आप साइन थीटा पूछ लो, कॉस थीटा पूछ लो, क्या मैं बता पाऊंगा? मैं बता पाऊंगा, और इस वजह से मैं खुश हो गया, ही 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 ही। तो ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन भी हमने कवर कर लिया है। अब इसके अगले टाइप का क्वेश्चन जो है हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खूब प्रैक्टिस करते रहिए इसकी। जहाँ कोई कंफ्यूजन हो आप तुरंत कमेंट सेक्शन में पूछ ले। I will try to answer each and every query as soon as possible. So thank you so much मेरे प्यारे बच्चों, भाइयों, बहनों, जो भी हो आप। So take care of yourself and meet you in my next video.